नमस्कार दोस्तों, technicalmasti चैनल पर आप सभी का स्वागत है और यहां पर मैं करता हूं मोबाइल फोन्स की अनबॉक्सिंग और कंपैरिजन, जिससे आपको एक नया स्मार्टफोन परचेज करने में कोई दिक्कत ना आए। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेके आया हूं Realme Narzo 60 series के दो बेहतरीन 5G smartphone, जिसमें पहला स्मार्टफोन हमारे पास है Realme Narzo 60 5G और दूसरा हमारे पास Realme Narzo 60x 5G। तो आज हम करेंगे इन दोनों स्मार्टफोन की अनबॉक्सिंग प्लस कंपैरिजन एक साथ और देखेंगे कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए रहेगा सबसे बेस्ट। फर्स्ट ऑफ ऑल दोनों स्मार्टफोन के प्राइस हम जान लेते हैं। तो Realme Narzo 60 5G smartphone eight G B one twenty eight G B variant आपको अमेजन पर मिलेगा सोलह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये का। साथ ही आपको एक अमेजन कूपन दे रहा है हज़ार रुपये का, जिसका यूज़ करके आप इसे हज़ार रुपये डिस्काउंट के साथ परचेज कर सकते हैं। वहीं पर Narzo 60x 5G smartphone भी आपको अमेजन पर ही अवेलेबल मिलेगा। ग्यारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये हो गई है इसकी प्राइस। काफ़ी ड्रॉप हो गए हैं अब दोनों 5G smartphone. दोनों स्मार्टफोन के जो बॉक्स हैं बिल्कुल एक जैसे मिलेंगे, जहां व्हाइट फॉन्ट में आपको सारी डिटेल्स मेंशन मिलती है। बैक साइड में कुछ हाईलाइट फीचर्स को भी मेंशन किया गया है, जिन्हें मैं आपको वीडियो में आगे बताता रहूंगा। बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चैनल पे आए हो फर्स्ट टाइम और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, नीचे आपको एक सब्सक्राइब का बटन नजर आएगा, उसको दबा दीजिए। बगल में बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिए। ऐसी वीडियोस आपके लिए मैं यहाँ पर रेगुलर लाता रहता हूं। तो सबसे पहले दोनों स्मार्टफोन के बॉक्स हम ओपन कर लेते हैं। जैसे ही आप बॉक्स को ओपन करोगे तो अंदर आपको एक एक मिनी बॉक्स नजर आएंगे, जिन पर फील द पावर लिखा हुआ है। इनके अंदर आपको मिलती है सिम इजेक्टर पिन और quick start guide, user manual. Phone को सेफ्टी देने के लिए फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट टीपीयू केस मिलते हैं सिलिकॉन के, लेकिन 60x 5G में थोड़ा सा ब्लैकिश टाइप का आपको सिलिकॉन का कवर मिलता है। इसके बाद आपको रखे हुए मिलते हैं स्मार्टफोन। साइड रख के अंदर देखते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर आपको एक साइज के बिल्कुल सेम वोट के चार्जर अडेप्टर दिए गए हैं, जो है 33 वोट के सुपर वूक चार्ज। आधे घंटे में फोन को 50% चार्ज कर लेते हैं। Type A to type C USB cable दोनों स्मार्टफोन के साथ दी गई है। केबल की लेंथ और क्वालिटी काफी बढ़िया मिल जाती है। और ये है दोनों स्मार्टफोन जिनका फ्रंट साइड का लुक कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा। प्री अप्लाइड स्क्रैच गार्ड दोनों पर लगे हुए मिल जाते हैं। पहला अंतर हमें यहाँ पर साइज का दिख रहा है दोस्तों। नार्जो 60 काफी छोटा है साइज में 60X से, और इन हैंड फील ज्यादा कंफर्टेबल नार्जो 60 लगता है दोस्तों 60X के मुकाबले। ये तो हाथ में काफी बड़ा लग रहा है। दोनों की पावर को मैंने एक साथ ऑन किया था, यहाँ पर 60X की पावर काफी फास्ट ऑन हो गई है। और ये है दोनों स्मार्टफोन के बैक साइड का लुक। दोनों स्मार्टफोन में बिल्कुल फ्लैट बैक पैनल दिए गए हैं, लेकिन अंतर है दोस्तों नार्जो 60 में आपको मिलता है लेदर फिनिशिंग वाला बैक पैनल, जिस पर आपको काफी अच्छी लेदर फिनिशिंग दी गई है दोस्तों। सेंटर में नार्जो की ब्रांडिंग की गई है। वहीं पर नार्जो 60X का जो बैक पैनल है इसमें आपको ग्लास टाइप की फिनिशिंग लगेगी दोस्तों, लेकिन ग्लोसी फिनिशिंग है। प्लास्टिक बॉडी दी गई है, नार्जो की ब्रांडिंग की गई है। इस पर लाइट का रिफ्लेक्शन काफी कमाल का आपको देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन के कैमरा मॉड्यूल थोड़ा अलग टाइप के देखने को मिलेंगे दोस्तों। बड़े बड़े साइज के लेंस यहाँ पर दिए गए हैं और नार्जो 60 में तो सेंटर में है, लेकिन narzo 60x में आपको थोड़ा सा इस साइड को मिलता है। बाकी इनके अंदर डुअल कैमरा फिट किए गए हैं, जहां आपको narzo 60 5G में मिलता है 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर, और वहीं आपको 60x दे रहा है 50 मेगापिक्सल मेन कैमरा, 2 मेगापिक्सल का depth sensor camera with LED flash light. और फ्रंट में पंच होल के अंदर 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा narzo 60 में और 60x में आपको ओनली 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। दोनों स्मार्टफोन के कॉर्नर चारों तरफ से राउंडेड मिलते हैं और यहां से बिल्कुल फ्लैट राइट साइड में पावर ऑन की, जस्ट ऊपर volume rockers, fingerprint sensor 60x में आपको राइट साइड में ही मिलेगा पावर ऑन की पर, जबकि in display fingerprint sensor 60 5G में दिया गया है। ऊपर की साइड दोनों स्मार्टफोन आपको सेकेंडरी माइक दे रहे हैं नॉइस कैंसिलेशन के लिए। लेफ्ट साइड में मिलती है सिम ट्रे और बॉटम में आपको 3.5 mm का audio jack, primary mic, charging jack और स्पीकर ग्रिल्स दिया गया है। दोनों स्मार्टफोन को ऑलरेडी हमने बूट करके तो रखा हुआ है और इनकी जो ब्राइटनेस है ये भी 100% करके रखी हुई है। तो ब्राइटनेस का अंतर है दोस्तों, ज्यादा अच्छी ब्राइट डिस्प्ले आपको narzo 60 5G में मिलती है। यहाँ आपको 1000 निट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिलती है, जबकि 60x 5G में आपको 680 निट्स की पीक ब्राइटनेस दी गई है। दोनों स्मार्टफोन के एज और बेजल्स कॉर्नर ऊपर से पतले हैं, लेकिन नीचे चिन ज्यादा मिलती है और narzo 60 5G में तो और भी ज्यादा दी गई है। आइकन आपको नजर आ रहे होंगे, स्क्रॉल अप करते ही सारे एप्लीकेशन यहाँ पर नजर आ जाती हैं। प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन भी काफी सारी दी गई है, इनको आप अनइंस्टॉल भी कर सकते हो। टच दोनों का काफी स्मूथ और फास्ट मिल जाता है दोस्तों। 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको narzo 60 5G में और 60x 5G में आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाता है। चलिए बात करते हैं डिस्प्ले की, तो 6.43 इंच की full HD plus super AMOLED display आपको मिलती है narzo 60 5G में, जिसका aspect ratio 20:9, screen resolution 1080 into 2400 pixel और पिक्सल डेंसिटी 409 ppi की दी गई है। साथ ही कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोडक्शन भी आपको इसमें मिल जाता है। स्क्रीन टू बॉडी रेशो 90.80% का आपको इसमें मिलता है। वहीं पर Realme Narzo 60x 5G 6.72 inch की full HD plus IPS LCD दी गई है, जिसका एस्पेक्ट रेशो है 20:9, स्क्रीन रेजुलेशन 1080 into 2400 pixel और पिक्सल डेंसिटी 392 ppi की इसमें आपको मिलती है। इसमें कौन सा ग्लास प्रोटेक्शन दिया है कंपनी ने कहीं भी मेंशन नहीं किया है। बाकी आपको इसकी जो स्क्रीन टू बॉडी रेशो है 91.40% का इसमें मिल जाता है। 159.8 मिलीमीटर की हाइट आपको मिलती है 60 5G में और 60x में आपको मिलती है 165.7 मिलीमीटर की हाइट। थिकनेस 7.9 mm, 7.8 mm, 190 ग्राम का है 60x और 182 ग्राम का है 60, जबकि दोनों के अंदर 5000 mAh की बैटरी लगी हुई है। अब दोस्तों हम दोनों स्मार्टफोन की जो सेटिंग है उसको एक साथ ओपन करें तो अंदर जो इंटरफेस है सेटिंग का दोनों स्मार्टफोन में आपको एक जैसा ही नजर आएगा। सारे के सारे ऑप्शन यहाँ पर हमें मौजूद मिल जाते हैं। नीचे है अबाउट फोन सेक्शन, जिसे हम ओपन करें तो Realme UI version 4.0 के साथ आ रहे हैं दोनों स्मार्टफोन। डिवाइस नेम, स्टोरेज यहाँ पर मेंशन है, मॉडल नेम मेंशन किया गया है। प्रोसेसर दोनों में आपको 2.2 पॉइंट का ऑक्टा कोर मिलता है और चिपसेट आपको अलग अलग दिया गया है दोस्तों। narzo 60 5G में आपको मीडियाटेक हीलियो 6020 का चिपसेट मिलता है, जो बेस्ड है सेवन एनएम के फैब्रिकेशन पर। माली जी फिफ्टी सेवन के ग्राफिक आपको मिलते हैं। Realme Narzo 60x 5G में आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी 6100 प्लस का चिपसेट मिलता है, जो बेस्ड है सिक्स एनएम के फैब्रिकेशन पर। माली जी फिफ्टी सेवन के ग्राफिक आपको इसमें मिलते हैं। बाकी रैम मेंशन की गई है और कैमरा डिटेल्स मेंशन की गई है। एंड्रॉइड थर्टीन के साथ आते हैं दोनों स्मार्टफोन। इसके अलावा एक छोटी सी नज़र दोनों स्मार्टफोन के कैमरा पर डालते हैं, किसी ऑब्जेक्ट को रख लेते हैं यहाँ पर, जिससे हमें कैमरा अच्छे से देखने को मिल जाए। तो ये देखिए दोस्तों दोनों स्मार्टफोन के कैमरा क्वालिटी, काफ़ी अच्छे कैमरा मिल जाते हैं आपको दोनों स्मार्टफोन के, काफ़ी यूनिक से। ज़्यादा बेटर कलर मुझे यहाँ पर narzo 60 के कैमरे से लग रहे हैं। सुपर एमोलेड डिस्प्ले है तो यहाँ पर कलर्स काफ़ी बढ़िया लगेंगे। जूमिंग पावर आपको 20x मिलती है 60 में और 60x में ओनली 10x जूम सपोर्ट मिलता है। दोनों स्मार्टफोन के फुल जूम क्वालिटी कुछ ऐसी आपको देखने को मिलेगी। और ये है दोनों स्मार्टफोन के फ्रंट सेल्फी कैमरा, जो कुछ ऐसे आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पर फ्रंट कैमरा ज्यादा बेटर narzo 60 का लग रहा है दोस्तों। ओवरऑल दोनों स्मार्टफोन का प्राइस अब काफी ज्यादा ड्रॉप हो चुका है और इस प्राइस रेंज के अंदर ये दोनों स्मार्टफोन काफी बढ़िया लग रहे हैं। इसमें तो आप सभी की पसंद मैटर करती है दोस्तों। कमेंट बॉक्स में बताइए आपको इन दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन पसंद आया, कौन सा आप परचेज करना चाहोगे। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी के जरूर कुछ ना कुछ काम आएगी, जिससे नया स्मार्टफोन परचेज करने में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी।